मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practising obstetric and gynaecologist since last twenty years. आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि प्रेगनेंसी में ये केसर का उपयोग है या नहीं है, क्योंकि बहुत बार अक्सर जब तीसरा महीना खत्म होता है तो पेशेंट पूछते हैं कि मैम क्या हम केसर का उपयोग शुरू करें? तो मैं तो हमेशा बोलती हूँ उनको, केसर एक फ्लेवरिंग एजेंट है, वो अपनी फूड के टेस्ट बढ़ाने के लिए हम यूज़ करते हैं। लेकिन आज इस टॉपिक पे डिस्कस करने के लिए हमारे पास मालविका मैम आई है। डॉक्टर मालविका डाइटिशियन है सिंस 16 इयर्स और ये प्रेगनेंसी के डाइट के बारे में वो इतने सालों से सलाह देती रहती है। डॉक्टर मालविका, जब पेशेंट्स हमारे पास आते हैं और पूछते हैं मैम क्या केसर का हम उपयोग शुरू करें या नहीं, तो मैं हंसकर उनको पूछती हूँ क्यों हमें केसर लेना है? पेशेंट्स तो बोलते हैं मैम सारे बुजुर्ग बोलते हैं हम केसर का जब उपयोग शुरू करेंगे तब बेबी गोरा होता है, फेयर होता है। अरे तो ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग बात हो गई। डॉक्टर मालविका, आप बता सकती है कि क्या केसर के उपयोग से बेबी फेयर होता है?
अ, जैसे आपने बोला कि अ, केसर का उपयोग ये एज़ अ फ्लेवरिंग एजेंट हम कर कर सकते हैं। अ, केसर ये एक लोकप्रिय हर्ब माना जाता है, जिसके स्वास्थ्य उपयोग ज़्यादातर पुरान पुरातन कालों से हम कर करते आ रहे हैं, जो मसालों के राजा माना जाता है। बेसिकली केसर का उपयोग करना ये सेफ है फॉर अ प्रेग्नेंट लेडी। जो उपयोग पर केसर का उपयोग हम कितनी मात्रा से करते हैं और कौन से quality का केसर उसमें यूज़ करते हैं वो ज़्यादा देखने की ज़रूरत है।
लेकिन जो लोगों का कहना रहता है कि केसर से हमारा बेबी फेयर हो जाता है, ये तो सरासर मिथ है, क्योंकि बेबी का कलर अपने माता-पिता के कलर, कलर ही डिसाइड करेगा। बराबर।
हम्म, सही बात है आपने जो बोला कि ऐसे केसर का सेवन करने से कभी भी बच्चे का अ, कलर इम्प्रूव नहीं होगा या कलर टोन भी चेंज नहीं होगा, पर डेफिनेटली केसर के कुछ उपयोग भी हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं।
कलर चेंज नहीं होगा। लेकिन हाँ, पुरातन कालों से जब भी केसर का यूज प्रेगनेंसी में बुजुर्ग लोग बताते हैं तो उसके पीछे भी कुछ मतलब होगा। हम्म, तो आज हम ये जानेंगे कि केसर के क्या हेल्थ Benefits है जब हम ये प्रेगनेंसी में यूज़ करते हैं?
अ, केसर अगर सही मात्रा में और सही quality का यूज़ करते हैं तो उससे अगर प्रेग्नेंट वुमेन में कुछ मूड स्विंग्स आते हैं या कभी blood pressure blood blood pressure का कंट्रोल भी होता नहीं है, जो मेडिसिन हम देते हैं उनको, उससे भी कंट्रोल आने में मदद करता है केसर।
हम्म।
अदरवाइज़ अगर क्रैम्प्स आते हैं तो वो भी क्रैम्प्स आते हैं तो उसका भी उपयोग केसर का अगर करते हैं हम तो वो कम होने में हो सकता है और केसर से पाचन शक्ति बढ़ने में केसर मदद करता है।
प्रेगनेंसी में अक्सर क्रैम्प्स होते रहते हैं। हम्म। ओके, जो ऑलरेडी प्रेगनेंसी में डिस्टर्ब रहती है।
तो हाँ, प्रेगनेंसी में डिस्टर्ब है तो उसका उपयोग हम कर
ओके, इतने सारे बहुत सारे उपयोग प्रेगनेंसी में हो सकते हैं। तो ये it is not just a flavouring agent, और वो भी बेबी को फेयर करने वाला एजेंट तो नहीं है, लेकिन ये इतने सारे हेल्थ Benefits की वजह से शायद बुजुर्ग लोग हमें केसर
सकते हैं। हाँ, वो ऐसे बोल रहे हैं कि आप मतलब रंग में बद, बदलाव आ सकता है पर उसका उत्साह से वो हम ले सकेंगे ऐसे, मतलब साइंटिफिक ये बोलने से पहले ही वो ऐसे बोलते हैं कि नहीं, अगर ये हमने रीजनिंग दिया तो वो शायद केसर का उपयोग आहार में कर सकेंगे।
तो हम ज्यादा उत्साह के साथ ले सकते हैं। ओके, लेकिन ये केसर का उपयोग कैसे करना होता है, कितनी मात्रा में करना होता है?
केसर का उपयोग फर्स्ट ट्राइमेस्टर से हम आहार में ले सकते हैं। तीन या चार रेशे उसके दूध में मिलाकर अगर लेंगे तो वो सेफ है। दिन में एक बार अगर मॉर्निंग में अगर दूध लेते हैं वन कप ऑफ मिल्क, उसमें तीन या चार रेशे डाल के, अदरवाइज हम कुछ ऐसे भी बना सकते हैं, पंचामृत जैसे कुछ बनाया उसमें केसर के रेशे डाले तो भी वो हेल्थ बेनिफिट हो सकता है उससे।
हम्म, हम्म, हम्म। लेकिन केसर ऐसे माना जाता है कि ये उष्ण है, गर्म पड़ होता है, क्या ये सही है?
हम्म, हम्म। न्यूट्रिशन साइंस कहता है कि केसर का योग्य मात्रा में अगर अच्छे quality का केसर हम यूज़ करते हैं तो उससे कुछ भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि प्रकृति ये न्यूट्रिशन साइंस बोलता नहीं है।
हम्म।
पर फिर भी उष्ण शीत ऐसे नियम हम नहीं लगा सकते, हर एक का नेचर अलग होता है।
ये अपने हर
तो अगर लिमिटेड क्वांटिटी में हम केसर लेते हैं तो उसका कुछ भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है।
okay, anything in moderate quantity is safer, there is nothing like उष्ण शीत ऐसे कुछ होता नहीं है, ये अपनी मॉडर्न साइंस के अनुसार ऐसे रहता है।
Moderate quantity is शीत। हम्म, हम्म।
लेकिन ये ये केसर जो है वो अच्छा है, सही है, प्योर है, ये हम कैसे जानेंगे?
कश्मीरी केसर ये प्योर माना जाता है। और फिर भी बहुत सारे वैरायटी के केसर अभी हमारे यहाँ मिलते हैं। जो भी हम अगर केसर खरीदने के लिए जाते हैं तो वो कौन से टाइप का या ब्रांड का है, उसका एक्सपायरी डेट लिखा होता है, उसके लेबलिंग किया होता है, तो वो थोड़ा सा चेक करना ज़रूरी है।
और पाउडर्ड फॉर्म में कभी-कभी केसर मिलता है या उसका अर्क मिलता है, सिरप मिलता है, तो वो थोड़ा लेना घातक है।
सिरप मिलता है।
प्योर केसर का रंग थोड़ा डार्कर रेडिश होता है।
हम्म, रहता
अगर डार्क केसर हम लेंगे तो वो सेफ है।
तो रेशे के फॉर्म में डालना।
रेश रेशे के फॉर्म में और डार्क कलर्ड अगर केसर हम लेते हैं तो वो सही मात्रा में भी यूज़ करते हैं तो उसका डेफिनेटली बेनिफिट है।
ओके, वो कितनी बार लेना चाहिए?
दिन में एक बार तीन या चार रेशे हम डाल के उसका उपयोग कर सकते हैं।
हम्म, बस। ओके, आज इस वीडियो में हमने जाना kesar just not a flavouring agent और केसर बच्चे को गोरा बनाने में, फेर बने बनाने में मदद नहीं करता। तो केसर के बहुत सारे फायदे प्रेगनेंसी में होते हैं, जैसे कि मैम ने बताया पेट के क्रैम्प्स कम हो जाते हैं, उसके मूड स्विंग्स कम हो जाते हैं, ऐसे बहुत सारे हेल्थ Benefits केसर के रहते हैं। इसीलिए केसर प्रेगनेंसी में यूज़ करना सेफ है। अच्छे quality का केसर हम इजीली इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दिन में एक बार भी लिया तो भी काफ़ी होता है। तो ये जानकारी देने के लिए आज मैम अपने पास आई, ने अच्छी तरह से ये एक्सप्लेन किया है, इसीलिए Malvika ma'am thank you very much. इस टॉपिक के बारे में आपके मन में कुछ सवाल रहेंगे तो वो कमेंट बॉक्स में लिखिए या हमें ईमेल कर दीजिए। अगले वीडियो में हम जानने वाले हैं कि प्रेगनेंसी में शतावरी का उपयोग कैसे करें, क्यों करें और is it safe to have shatavari in pregnancy. Thank you.